तेज पत्ता के बारे में हम अच्छी तरह से जानते ही हैं, क्योंकि तेज पत्ता हर रसोई घर के अंदर प्रयोग किया जाता है। सब्जी वगैरह के अंदर तेज पत्ते का काफ़ी उपयोग किया जाता है। आचार वगैरह के अंदर भी तेज पत्ते का प्रयोग होता है। यह एक तरह से कई सारी औषधि के अंदर प्रयोग होता है। यहाँ पर हम आपको घर में तेज पत्ते को जलाने के फायदे के बारे में बताने वाले हैं। घर में तेज पत्ते जलाने का प्रचलन काफ़ी समय से है और आप भी ऐसा करते होंगे, लेकिन बहुत से लोगों को इसके फायदे के बारे में पता नहीं है। तेज पत्ते को जलाने के ज्योतिष के भी फायदे होते हैं, वही वैज्ञानिक फायदे भी होते हैं। हम आपको यहाँ पर दोनों ही तरह के फायदे के बारे में बताने वाले हैं। नंबर वन, घर में तेज पत्ता जलाने के फायदे नकारात्मक ऊर्जा का दूर करता है। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि यदि आप अपने घर के अंदर तेज पत्ते को जलाते हैं तो ये बुरी ऊर्जा को दूर करने का काम करता है और इसके अलावा सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाने का काम करता है। यदि आपके घर के अंदर बुरी ऊर्जा मौजूद है तो आपको तेज पत्ते को जलाना चाहिए, जिससे कि आपको बहुत अधिक फायदा देखने को मिलेगा। नंबर टू, धन के अंदर बढ़ोतरी करता है। यह माना जाता है कि यदि आप अपने घर के अंदर तेज पत्ते को जलाते हैं तो ऐसा करने से आपके घर के अंदर धन की बढ़ोतरी होती है। मतलब आपके घर के अंदर धन की कोई कमी नहीं होती है। आपके यहाँ पर धन की समस्या दूर होती है। रुका हुआ पैसा आपको मिलता है। नंबर थ्री, बुरे सपनों से छुटकारा दिलाता है। ये भी कहा जाता है कि तेज पत्ता बुरे सपनों से छुटकारा दिलाने का काम करता है। यदि आपको बुरे सपने आते हैं तो आपको एक तेज पत्ते को अपने सोने वाले कमरे के अंदर जला देना है। ऐसा करने से आपको रात को बुरे सपने परेशान नहीं करेंगे। इसके साथ ही एक पत्ता अपने तकिए के नीचे रखकर सो जाएं। ऐसा करने से आपको बुरे सपने आना बंद हो जाएंगे। बुरे सपने को बंद करने का यह एक अच्छा उपाय है। नंबर फोर, पति और पत्नी के बीच प्रेम बढ़ाता है। यदि पति और पत्नी के बीच जरा भी नहीं बनती है तो आपको दो तेज पत्ते को लेना है और उसके बाद उसको कमरे के अंदर जला देना होगा। ऐसा करने का फायदा ये होगा कि पति और पत्नी के बीच जो कलह है उसको दूर करने में काफ़ी हद तक मदद मिल जाएगी। नंबर फाइव, आपके तनाव को दूर करता है। घर के अंदर तेज पत्ता को जलाना इसलिए भी फायदेमंद होता है क्योंकि यह आपके मन के तनाव को दूर करता है, आपके मन में शांति पैदा करने का काम करता है। यदि आप अक्सर तनाव के अंदर रहते हैं तो अपने घर के अंदर एक तेज पत्ता रोजाना जलाएं। ऐसा करने से आपका तनाव तो कम होगा ही, इसके अलावा आपका मन भी काफ़ी खुश हो जाएगा। नंबर सिक्स, घर में आएगी अच्छी महक। दोस्तों, यदि आप अपने घर के अंदर तेज पत्ते को जलाते हैं तो इससे आपके घर के अंदर अच्छी महक आने वाली है। आपको यकीन नहीं आता है तो इसको आप ट्राई कर सकते हैं।
और यह आपके लिए अच्छा हो सकता है। मन को सुकून देने वाली महक हर किसी को पसंद आएगी। नंबर सेवन, मच्छरों को दूर भगाने में उपयोगी। घर के अंदर मच्छर तो होते ही हैं और अधिक मच्छर का होना काफ़ी अधिक डेंजर होता है। वे आपको बीमार बना सकते हैं। यदि आपके घर के अंदर काफ़ी अधिक मच्छर हैं तो फिर आपको अपने घर के अंदर दो तेज पत्ते को रोजाना जलाकर देखना चाहिए। ऐसा करने से मच्छर घर से भाग जाते हैं। हालाँकि मच्छरों को भगाने का ये कोई कारगर तरीका नहीं है, इससे अच्छे तरीके पहले से ही उपलब्ध हैं। नंबर एट, कॉकरोच को भगाने में करता है मदद। यदि आपके घर के अंदर कॉकरोच है तो फिर आपको अपने घर में रोजाना उन स्थानों पर तेज पत्ते जलाने चाहिए जिन स्थानों पर कॉकरोच होते हैं। ऐसा करने का फायदा ये होगा कि कॉकरोच आपके घर से भाग जाएँगे। हालाँकि आपको बता दें कि यह तरीका कॉकरोच को भगाने का एक प्रभावी तरीका नहीं है। इसके लिए आप दूसरे तरीके का ही यूज़ करें तो अधिक प्रभावी होगा। नंबर नाइन, बुरी आत्माओं से घर को बचाता है। यदि आप अपने घर के अंदर तेज पत्ते को जलाते हैं तो यह आपको बुरी आत्माओं से बचाने का काम करता है। बुरी ऊर्जा कभी भी तेज पत्ते की सुगंध को पसंद नहीं करती है, तो तेज पत्ता को जलाने से उनका प्रभाव काफ़ी कम हो जाता है। नंबर टेन, संक्रमण से बचने में होता है उपयोगी। दोस्तों, तेज पत्ता आपके घर के वातावरण को शुद्ध करने का काम करता है और यह आसपास के अंदर मौजूद कीटों को मारने का काम करता है जो कि बीमारी फैलाते हैं। ऐसी स्थिति के अंदर यह बीमारी को दूर करने में काफ़ी उपयोगी होता है। आप रोजाना अपने घर में दो तेज पत्ते जला सकते हैं, काफ़ी उपयोगी रहेगा। नंबर इलेवन, घर में किस तरह से तेज पत्ता जलाना चाहिए? यदि आप घर में तेज पत्ता जला रहे हैं तो यह एक बहुत ही आसान है। एक कटोरी लें और उसके अंदर एक सूख तेज पत्ता लें और उसके बाद उसको जलाएं। फिर इसको अपने घर के अंदर घुमाएँ, जिससे कि तेज पत्ते की महक आपके पूरे घर के अंदर फैल जाएगी। इस तरह से आप कर सकते हैं और तेज पत्ते को जला सकते हैं। हालाँकि आप तेज पत्ते के साथ कुछ अन्य सुगंधित जड़ी बूटियों जैसे कि लौंग, इलायची और दालचीनी भी मिला सकते हैं। तेज पत्ते को जलाने के बाद धुएँ को घर के सभी हिस्सों में फैलाने के लिए कटोरी को हिलाएँ।